Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके या फिर iOS app store पे जाके, एंड then हमारे सारे फीचर्स अवेल करने के लिए आपको लेना होगा हमारा NEET UG का पेड Subscription. इसके कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं, 1, 3, 6, 12, 24। सिंस NEET UG का सिलेबस थोड़ा वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर एंड मोस्ट रिकमेंडेड भी है। एंड आप देखेंगे कि एक साल के पैकेज में आप सिर्फ 6000 ऐड करते हो तो आपको मिलता है दो साल का पैकेज। एंड डेफिनेटली जो भी बिगिनर्स हैं, इलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ में आए हैं, उनके लिए एक साल या दो साल का पैकेज जो है वो बहुत ही ज़्यादा एडवांटेजियस एंड हेल्पफुल है उनकी प्रिपरेशन में। प्लस इतना ही नहीं, अगर आप मेरा रेफरल कोड LUV10 अपनी स्क्रीन पे नीचे आप रेड में देख सकते हैं, ये यूज़ करते हैं तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस हैं। मेरा नाम Luv Kishore Srivastava है, मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूं और आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो आज बात करते हैं एक और टर्म की जिसका नाम है Linkage एंड रिकॉम्बिनेशन। ठीक है, Linkage और रिकॉम्बिनेशन जानने से पहले हमको एक चीज ध्यान में रखनी है। अब प्रोफेज वन में आ जाओ मियोसिस का। ठीक है, इसमें एक चीज होती है जिसका नाम होता है Crossing Over. इसमें क्या होता है बेसिकली, देखो एक सेट ऑफ क्रोमोसोम आया जो मदर है, एक सेट ऑफ क्रोमोसोम आया जो फादर है। ठीक है, या एक काम करता हूं मैं इसको दूसरे कलर में बना देता हूं तो समझने में ज्यादा आसानी होगी। तो ये वाला ले लो आप, मदर से आया, ठीक है, एंड ये वाला ले लो फादर से आया। ठीक है, तो फाइनली होता क्या है Crossing Over में, अब आप देखेंगे तो ये जो पार्ट है ये ऐसे, अगर आप इसको ऐसे बना लो, ठीक है, ये हो गया, एंड अब रेड वाला मैं ले आता हूं ये, ठीक है, तो ये पार्ट आपने देखा एक एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर बना रहा है। ठीक है, ये एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर बना रहा है एंड इसके बाद क्या होगा, फाइनली ये वाला पार्ट जो है इधर का उधर हो जाएगा। ठीक है ना, आप क्या समझे इससे, अगर आप देखोगे तो इधर ऐसे अगर मैं बनाता हूं और अभी आपके दो मिनट में समझ में आ जाएगा मैं क्या कर रहा हूं।
ये पार्ट इधर आ गया और ये पार्ट इधर आ गया, ठीक है। तो आपने देखा कुछ जेनेटिक मटेरियल आपस में एक्सचेंज हुआ ना, इधर से इधर गया और इधर से इधर आ गया, ठीक है। अच्छा, अब बात होती है कि पहले हम एक बात क्या कर चुके हैं कि Linkage या जीन्स, चलो जीन्स की अगर बात करो तो जीन्स कुछ नहीं, इन क्रोमोसोम्स पे ही जीन्स प्रेजेंट हैं, प्रेजेंट होगा, ठीक है, ढेर सारे जीन्स प्रेजेंट हैं। तो ये जब स्विचिंग हो रही है तो कभी-कभी ऐसा केस हो सकता है कि ये देखो, ये पार्ट जो गया इसमें सारे जीन्स एक साथ ही चले गए ना, एक साथ ही स्वैप कर गए, ठीक। ऐसा नहीं है कि कुछ इधर रह गया कुछ, लेकिन अगर इस पार्ट को देखोगे, अच्छा चलो इधर इस पार्ट को देखो और इस पार्ट को देखो, ठीक है, तो ये जीन तो अब अलग-अलग, ये वाला पार्ट तो इधर आ गया, स्वैप कर गया ना, तो रिकॉम्बिनेशन हो गया, ये जीन इससे अलग हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन अब सिर्फ ये वाला जो पास पास, इसके और इसके पास वाले की बात करोगे, ये पास पास तो एक साथ ही रिकॉम, जो Crossing Over में एक साथ ही चले गए, है ना। तो यही चीज होती है, अगर जीन पास पास हैं, तुमने देखा अगर पास पास हैं तो जब स्विच करेंगे तो साथ ही स्विच कर जाएंगे, ठीक है, इसको Linkage बोलेंगे। लेकिन अगर दूर है, एक यहां पे बैठा था ये वाला, एक यहां पे बैठा था, एक यहां पे बैठा था, तो देखो ये तो यहीं रह गया लेकिन ये उधर चला गया, तो इसको बोल दिए हम रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। तो ये चीज दिमाग में रखना, बेसिकली Linkage और रिकॉम्बिनेशन क्या है, तो पूरी की पूरी कहानी क्लियर हो जाएगी। ये जो मैंने अभी बताया ये दिमाग में डाल लोगे तो काफी हद तक चीजें क्लियर हो जाएंगी। चलिए अब अपने बुक की बात कर लेते हैं। सबसे पहले ये Linkage, Crossing Over और रिकॉम्बिनेशन वाली स्टडी कौन देखना शुरू किया, तो सबसे पहले एक सज्जन थे जिनका नाम था T H Morgan, Thomas Hunt Morgan. इन्होंने क्या किया, और हाँ एक बात सीधी सी बात है, आपको ये देखने के लिए डाई हाइब्रिड क्रॉस ही करना होगा, मोनो हाइब्रिड में तो होगा नहीं, क्योंकि अब जैसे यहां पे मैंने बताया ये एक ये एक ये, तो एक ही क्रोमोसोम पे दो जीन्स तो प्रेजेंट नहीं होंगे सेम ही चीज के। अगर प्लांट की हाइट है तो एक इस पे प्रेजेंट होगा, ठीक है, एक दूसरे पे प्रेजेंट होगा, है ना। तो एक ही अगर आप क्रोमेटिड की बात कर रहे हो, क्रोमेटिड क्या होता है, ये डीएनए का आप स्ट्रैंड देखोगे तो ये जो एक चीज आई है इसको क्रोमेटिड बोलेंगे। तो इधर और इधर एक क्रोमोसोम पे अगर आप देखोगे तो एक ही जीन तो प्रेजेंट होगा एक बार, उसी हाइट का कई जीन तो प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है ना। इसलिए ये एक कैरेक्टर ए बोलोगे, एक कैरेक्टर बी बोलोगे, ठीक है। तो दो कैरेक्टर के बीच में स्टडी करनी होगी, इसीलिए डाई हाइब्रिड क्रॉसेस में होता है ये, ठीक। चलो अब क्या होता है कि those crosses were similar to the dihybrid crosses carried out by Mendel, यानी कि प्योर पेरेंट्स के बीच में क्रॉस कराई गई थी। प्योर पेरेंट का क्या मतलब आएगा, होमोजाइगस, डोमिनेंट भी हो सकता है, रिसेसिव भी हो सकता है, ठीक है। क्या हुआ, क्या मॉर्गन ने क्या कराए थे, yellow bodied white eyed females to brown bodied and red eyed males, ठीक है, and intercross their F one progeny. आपको इसके बारे में चिंता नहीं करनी है, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा मेरा आपकी एनसीईआरटी में जो Linkage का डायग्राम बनाया गया मैं उसको समझाऊंगा डिटेल में, ठीक है। तो अभी आप ये बस जान लो कि क्या-क्या उसने एक्सपेरिमेंट कराए थे। उसने दो कैरेक्टर क्या-क्या लिए, एक तो लिया बॉडी का कलर, येलो बॉडी, और एक आंख का कलर ले लिया, ठीक है। तो ये ध्यान रखना मॉर्गन ने कौन से कैरेक्टर्स लिए थे, एक लिया था बॉडी का कलर ले लिया और दूसरा क्या ले लिया उसने, आई का कलर, ठीक है, ध्यान रखना ये दो चीजें ध्यान रखना, कैसे चीजें अभी सिंपल होती चली जाएंगी। अब उसने क्या देखा, डाईहाइब्रिड क्रॉस में क्या रेशियो मिलता है, nine is to three is to three is to one मिलता है, है ना। लेकिन किसमें, एफ टू में मिल रहा था, क्योंकि एफ, एफ वन में तो सारे के सारे वही मिलते हैं, ठीक है, चाहे मोनो हाइब्रिड हो चाहे डाई हाइब्रिड हो, एफ वन में तो डोमिनेंट अपने आप को डोमिनेट कर ही जाएगा। लेकिन एफ टू में अब आपने देखा कि हेट्रोजाइगस होने के कारण, क्योंकि दो अलग-अलग डाई हाइब्रिड हैं, तो रेशियो अब जाके याद नहीं है तो डाई हाइब्रिड क्रॉस वाला मेरा वीडियो देखना तो समझ में आ जाएगा। लेकिन वो तो बात है पाइसम सटाइवम की हो गई। जब ड्रोसोफिला में देखा गया, मॉर्गन ने ड्रोसोफिला में एक्सपेरिमेंट किया था, ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर, ठीक है, जिसको फ्रूट फ्लाई भी कहते हैं। तो इसमें क्या देखा उसने कि जो रेशियो था वो बहुत ऑफ था, nine is to three is to three is to one से बहुत अलग था, ठीक है। लेकिन तो चक्कर क्या था कि अगर दोनों इंडिपेंडेंटली असॉर्ट होते हैं, इंडिपेंडेंटली असॉर्ट, असॉर्टमेंट मैंने बताया हुआ है, तो हमको ratio nine is to three is to one मिलना चाहिए था, लेकिन नहीं मिल रहा, यानी कुछ तो घपला फंस गया, ठीक है। तो क्या हो गया, Morgan and his group knew, ये जितने भी उसने कैरेक्टरिस्टिक लिए थे, क्या बॉडी कलर और आई कलर, ये कहां प्रेजेंट था, याद रखना एक्स क्रोमोसोम में, आगे हेल्प करेगा, ठीक है। अब जब ये दो genes, uh, in a dihybrid cross were situated on the same chromosome, the portion of parental gene combinations were much higher than the non-parental type. उसने दो केस देखा, दो अलग-अलग एक्सपेरिमेंट किया, एक में बॉडी कलर और आई कलर लिया, दूसरा मैं आपको अभी बताता हूं। तो दोनों में क्या डिफरेंस था, एक में ये दोनों बॉडी कलर मान लो बी, आई कलर ई, बहुत पास-पास था, और दूसरा वाला मान लो अभी ए और बी मान लो, ए और बी काफी दूर-दूर था। तो उसने देखा पास-पास जब थे तो पेरेंट वाली चीजें जो थी वो ज्यादा थी, लेकिन दूर-दूर जब था तो नई चीजें ज्यादा मिल गई, ठीक है। यानी कि आप समझ जाओ पास-पास होगा तो Linkage, यानी एक पेरेंट से सीधे एज सच ट्रांसफर हो गया, रिकॉम्बिनेशन में दो मिक्स हो जाएगा, half from mother half from father, ठीक है। चलो तो ये क्या हो गया, ये Linkage और Crossing Over, ये आपको मैंने पहले बता ही दिया। अब बात आती है कि बाकी की कहानी, टाइटली लिंक्ड क्या होता है, showed very very low recombination. Linkage और रिकॉम्बिनेशन इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। देखो अभी आपको बताया था, ये एक जीन यहाँ एक जीन यहाँ, ठीक है। तो ये पार्ट अगर कट के उधर चला जाएगा तो रिकॉम्बिनेशन अलग हो गया, लेकिन अब दोनों पास पास है तो ये पार्ट कट के जाएगा तो साथ ही साथ जा रहा है ना Crossing Over में, ठीक है। तो देखो इसमें क्या होगा, रिकॉम्बिनेशन होगा, इसमें क्या होगा, Linkage होगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, दोनों एक दूसरे के उल्टा होगा। क्रॉस ए क्रॉस बी क्या है, आपकी बुक का जो अगला एग्जाम्पल आएगा उसमें है, ठीक है। तो अभी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, वो पार्ट मैं आपको आगे समझाऊंगा, ठीक है। चलो, तो ये सब चीजें जो हैं आपको इनसे डरने की जरूरत नहीं है। अगली स्लाइड में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे क्या एक्सपेरिमेंट था एग्जैक्टली, क्या क्रॉस हुआ था। तो इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू एंड लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो। LUV10 मेरा कोड जो है इसको यूज करके Unacademy से जुड़ो। पर्सनली मुझसे जुड़ना है तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।